राम राम। दोस्तों Knowledge of Defence चैनल के अंदर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं Vijendra Kumar full model paper लेकर आया हूं, जिसमें जनरल जीडी का फुल मॉडल पेपर है, जिसमें से क्लर्क, नर्सिंग स्टैंड, ट्रेडमैन में भी same to same person, general science, GK and reasoning के क्वेश्चन जो हैं वो सेम टू सेम लगभग एग्जामों के अंदर आते रहते हैं। ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को मिस नहीं करना है, पूरी की पूरी वीडियो आपको देखना है और एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी आपको देखना है। तो दोस्तों ध्यान से पूरी वीडियो को देखते रहें और सुनते रहें। आपके लिए पहला क्वेश्चन है, थार का मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो दोस्तों थार का मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो थार का मरुस्थल दोस्तों राजस्थान में स्थित है। और दोस्तों राजस्थान में थार का जो मरुस्थल है उसका 62% है और थार के मरुस्थल में भारत का जो प्रतिशत है वो 80 से 82% के आसपास है। तो आपको याद रखना है, थार के मरुस्थल में भारत का 80 से 82% हिस्सा और राजस्थान का जो थार के मरुस्थल में हिस्सा है वो 62% है। तो थार का मरुस्थल कहाँ स्थित है? राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं, बैंकॉक किसकी राजधानी है? बैंकॉक किसकी राजधानी है? तो दोस्तों याद रखना है, आया हुआ क्वेश्चन है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर जो है वो दोस्तों थाईलैंड ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर तीन, सुंदरवन क्या है? डेल्टा, पहाड़, नदी, रेगिस्तान। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा दोस्तों, सुंदरवन डेल्टा है। क्वेश्चन नंबर चार है, पंडित रविशंकर किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन ए संगीत, ऑप्शन बी खेलकूद, ऑप्शन सी साहित्य और ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर है पंडित रविशंकर जो हैं वो संगीत से संबंधित हैं और संगीत से संबंधित भी वो सितार वाद्य यंत्र बजाते हैं। कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? सितार। सितार वाद्य यंत्र को वो बजाते हैं। याद रखना है दोस्तों, सितार वाद्य यंत्र को बजाते हैं पंडित रविशंकर और सितार वाद्य यंत्र संगीत से संबंधित है। तो क्षेत्र पूछा आपको तो संगीत क्षेत्र से वो प्रसिद्धि है।
एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो दोस्तों याद रखना है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला आपको बताना है। Option A Bachendri Pal, option B Aarti Shah, option C Devika Rani, option D इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों एवरेस्ट पर पहली महिला चढ़ने वाली है वो बछेंद्री पाल है। आरती शाह है वो तैरकर इंग्लिश चैनल पार करने वाली महिला है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं दोस्तों, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे ही। देविका रानी जो है वो पहली भारतीय महिला हीरोइन है, ये भी मैं आपको बता चुका हूं, तो अच्छे से याद रखना है। तीनों के तीनों ऑप्शन आपके क्लियर कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर है? वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, पेरिस, इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क के अंदर है, न्यूयॉर्क में है। और पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी है, आपको याद रखना है। पेरिस क्या है? फ्रांस की राजधानी है। और पेरिस जो है वो पहले भी बता चुका हूं मैं, विश्व की सबसे सुंदर सिटी है। क्या है? विश्व की सबसे सुंदर सिटी है, सबसे सुंदर सिटी याद रखना, विश्व की सबसे सुंदर सिटी है। और ये किस शहर के किनारे बसा हुआ है? तो फ्रांस जो है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ पूछ लिया जाता है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, विश्व का सबसे सुंदर शहर है। और किस नदी के किनारे अगर बसा हुआ पूछा जाता है तो आपको मैंने पहले बताया था एक दिन, सीन नदी। यानी कि जो भी विदेश से हनीमून बनाने जाएगा वो जोड़ा क्या करेगा, वहां पे जाके सेल्फी लेगा। उसको सेल्फी लेने के अलावा कोई काम नहीं है। तो सेल्फी यानी कि सीन, सेल्फी को आप सीन से समझें तो वहां पे वो क्या करेगा, सीन लेगा। तो याद रखना है दोस्तों, सीन नदी के किनारे बसा हुआ है पेरिस शहर। बहुत ही क्वेश्चन हो चुके हैं इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? 1901 में, 1911 में, 1919 में और 1928 में। तो मैंने बताया था दोस्तों कि ऑप्शन काटना सीखो आप। अगर ऑप्शन काटना सीख जाओगे आप तो आसानी से एग्जाम हॉल के अंदर आप सही उत्तर दे पाओगे। तो 1928 में कौन सी घटना घटित हुई थी याद रखो, साइमन कमीशन भारत आता है। क्या? साइमन कमीशन भारत आता है, साइमन कमीशन भारत आता है 1928 में। और साइमन कमीशन का विरोध किया जाता है। और साइमन कमीशन क्या चाह रहा था? साइमन कमीशन संवैधानिक सुधार चाह रहा था। 1919 के अंदर आपको पता ही है, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था।
और चेम्सफोर्ड घटना। 1911 जो है वो दिल्ली दरबार लगता है। क्या लगता है? दिल्ली दरबार लगता है और दिल्ली दरबार के अंदर राजधानी देश की दिल्ली बनती है। 1901 से नोबेल पुरस्कार की शुरुआत होती है दोस्तों। राइट आंसर जो होगा वो 1901 में होगा। इसके साथ में आपको मैं बता देता हूं कि 1910 के अंदर गीतांजलि लिखी जाती है। कब लिखी जाती है गीतांजलि? 1910 में लिखी जाती है। और 1913 में आपको बता देता हूं कि 1913 के अंदर गीतांजलि जो है वो दोस्तों प्रकाशित हो जाती है। और 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिलता है। 1910 में वो गीतांजलि लिखते हैं और 1913 के अंदर दोस्तों नोबेल पुरस्कार मिलता है प्रकाशित होने पर। तो पहला भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता जो था वो रविंद्रनाथ टैगोर थे। तो सारे के सारे ऑप्शन क्लियर कर दिए हैं। बहुत सारे क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन के अंदर बने हैं, सभी क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की खोज के लेखक कौन हैं? इंग्लिश में हम कह सकते हैं डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन हैं? तो हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ना है आपको। अगर किसी क्वेश्चन में आप फंस जाते हो तो मेरी मानना जरूर आप, आप इंग्लिश वाला जो पोर्शन है वो पढ़ के देखें, आपको क्वेश्चन का जो उत्तर है वो आसानी से मिल जाएगा। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया या भारत की खोज दोनों चीज एक ही है, लेकिन आपका प्रश्न पत्र जो होगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। इसलिए आप जहां नहीं समझ पाते हैं हिंदी वहां इंग्लिश पढ़ें, इंग्लिश नहीं समझ पाते हैं वहां पे हिंदी पढ़ें। तो सही उत्तर जो है वो दोस्तों भारत की खोज वो जवाहरलाल नेहरू है। सही आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, प्रथम भारतीय विश्व सुंदरी कौन थी? Option A Aarti Shah, option B Devika Rani, option C Rita Faria और ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है दोस्तों प्रथम भारतीय विश्व सुंदरी जो थी वो रीता फारिया बनी थी और ये बनी थी 1966 के अंदर, याद रखना। और आरती शाह मैं पहले ही बता चुका हूं आपको, तैरकर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला थी। देविका रानी जो थी वो पहली भारतीय महिला हीरोइन थी। तीनों के तीनों ऑप्शन दोस्तों क्लियर कर दिए हैं। एग्जाम की दृष्टि से तीनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप यहीं से समझ जाओ दोस्तों कि आपको कोई भी क्वेश्चन जो है वो मिस नहीं करना है। अगर मिस नहीं करोगे तो मैं गारंटी से आश्वासन देता हूं, जिन बच्चों ने मेरा ये वीडियो सुना है वो सारे के सारे बच्चे अच्छे मार्क्स से और एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे।
कुचिपुड़ी नृत्य नाटिका किस राज्य से संबंधित है? Option A Orissa, option B Tamil Nadu, option C Manipur, option D Andhra Pradesh. तो जो कुचिपुड़ी नृत्य है वो जो तो आंध्र प्रदेश से संबंधित है। सही आंसर जो हो जाएगा वो आंध्र प्रदेश हो जाएगा। सिल्ली पॉइंट शब्द का संबंध किससे है? तो सिल्ली पॉइंट शब्द का संबंध टेनिस, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल। तो सही आंसर है दोस्तों सिल्ली पॉइंट का जो संबंध है वो क्रिकेट से है। सिल्ली पॉइंट क्रिकेट में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए। अंतरिक्ष में यान भेजने वाला पहला देश कौन सा था? अमेरिका, सोवियत संघ जिसको हम यूएसएसआर बोलते हैं, भारत और कनाडा। तो सोवियत संघ का विघटन जो हुआ है वो दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर हुआ है, आपको याद रखना है। सोवियत संघ का विघटन, ये भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है और कई एग्जामों में पूछा है। तो सोवियत संघ का विघटन जो है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में होता है। उसके बाद में इसका नाम रूस है, लेकिन उससे पहले इसका नाम सोवियत संघ था, तो आपको याद रखना है। और अंतरिक्ष में पहला जो यान भेजने वाला देश है वो है सोवियत संघ। राइट आंसर जो होगा वो सोवियत संघ यूएसएसआर होगा। 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को सोवियत संघ ने मानव जाति के इतिहास में पृथ्वी का पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन लॉन्च किया था। दोस्तों कौन सा किया था? स्पुतनिक वन लॉन्च किया था और 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को किया था। अगस्त 1979 में ए एल है, ए एल पी की पहली प्रयोग जो उड़ान थी वो 1979 के अंदर भारत ने भरी थी, लेकिन ये असफल रही थी। उसके बाद में इसने सफल परीक्षण जो किया था भारत ने वो 1980 में किया था। सफल परीक्षण जो भारत ने किया था वो 1919 में किया था, लेकिन पहली जो उड़ान भरी थी वो अगस्त 1979 के अंदर भर दी थी। और अगस्त 1919 में, अगस्त 1980 में क्या किया था? सफल यान उड़ान कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से, और काफी एग्जामों में आया हुआ है। एसएससी जीडी के अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, दिल्ली पुलिस के अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, और आर्मी जीडी और अग्निवीर के अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो इंपॉर्टेंट है भाखड़ा नांगल। भाखड़ी घास होती है और भाखड़ी घास को ले जाके सतलुज के घास के मैदान में डाल देना है। सतलुज घास के मैदान को सतलुज कहते हैं। तो भाखड़ी घास को कहाँ ले जाएंगे? भाखड़ी नांगल को सतलुज में ले जाके डाल देंगे। तो भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पे बना हुआ है? सतलुज नदी पे बना हुआ है। आपको अच्छे से याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ग्रीस देश की राजधानी क्या है? तो ग्रीस देश की राजधानी जो है वो दोस्तों अथेंस है। राइट आंसर क्या होगा? अथेंस होगा। इस्लामाबाद जो है वो पाकिस्तान की राजधानी है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं ग्रीस। ग्रीस क्यों फेमस है? अभी 25 अगस्त को 25 अगस्त को मोदी जी वहां पे एक दिन के दौरे पे थे। 25 अगस्त 2023 को मोदी जी ने वहां का दौरा किया है, ग्रीस देश का। छोटा देश है ग्रीस, और मोदी जी ने वहां पे एक दिन का दौरा किया है। और 40 साल बाद जाने वाले भारत के प्रधानमंत्री हैं मोदी जी। 40 साल पहले कोई प्रधानमंत्री गया था, उसके बाद में मोदी जी गए 40 साल बाद भारत से ग्रीस देश के अंदर। तो देख लो दोस्तों, क्वेश्चन की अहमियत बहुत ही ज़्यादा है। करंट अफेयर में भी यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो ग्रीस देश की राजधानी आपको याद रखना है अथेंस है। और 25 अगस्त 2023 को मोदी जी वहां पे एक दिन का दौरा करने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो 15 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 2023 तक विश्व में मान्यता प्राप्त देशों की संख्या कितनी है? एक सौ पिचानवे, दो सौ चालीस, तीन सौ चालीस, इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मान्यता प्राप्त विश्व में जो देश हैं वो 140 हैं। राइट आंसर जो हो जाएगा 140 हो जाएगा। लेकिन अगर कुल देश पूछे जाते हैं, मान्यता प्राप्त अगर शब्द नहीं आता है, अगर कुल देश पूछे जाते हैं विश्व के अंदर, तो दोस्तों सॉरी ये 240। कुल देश अगर पूछा जाता है तो आपको बताना है 240 देश हैं कुल। कुल देश कितने हैं? 240, 240। और मान्यता प्राप्त अगर देश पूछते हैं तो कितने हैं? एक सौ पिचानवे देश हैं, आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दोस्तों, नमक का सूत्र क्या है? नमक का सूत्र NaCl होता है दोस्तों, याद रखना है आपको, नमक का सूत्र है NaCl। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिहाज से। पानी के जहाज को मापने की इकाई क्या है दोस्तों? तो नॉट है, जो पानी को नापने की इकाई है नॉट. AIDS की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? बहुत एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है दोस्तों, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, याद रखना दोस्तों, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। ओजोन गैस का रंग होता है, काफी बार एग्जाम में आया है, हल्का नीला होता है ओजोन गैस का रंग। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो बल का मात्रक क्या होता है दोस्तों? तो आपको मैं आशा करता हूं पता होगा, न्यूटन है, काफी एग्जाम में आया हुआ है। गाजर में कौन सा विटामिन होता है दोस्तों? तो गाजर में विटामिन ए होता है, याद रखना है। और विटामिन ए जो है वो गाजर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र सीओ है दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंखे की गति को बढ़ाने का काम करता है, तो गति को बढ़ाने का जो काम करता है, मैं आशा करता हूं आप सभी को पता होगा, अगर नहीं पता है तो याद कर लेना, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है कि 60% हार्ड बनाता है पेपर को और 40% इजी बनाता है पेपर को, ताकि लगभग स्टूडेंट कर सकें और पास मार्किंग नंबर ले सकें। और 60% हार्ड इसलिए बनाता है ताकि जो है एग्जाम के अंदर 60% जो हार्ड क्वेश्चन हैं उन पे मेरिट टिकी होती है, और जो मेरिट लिस्ट के अंदर जाना चाहते हैं वो बच्चे यहाँ पे 60% वाले जो क्वेश्चन हैं उनको पक्का करने की कोशिश करेंगे, तभी क्या है कि वो एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे, अदरवाइज वो एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से देखना है और पूरे क्वेश्चन याद रखना है। गोबर गैस में किसकी बहुलता होती है? तो दोस्तों गोबर गैस में मीथेन की बहुलता होती है। राइट आंसर आपका गोबर गैस में बहुलता मीथेन की होती है। ईसीजी किसकी जांच के लिए किया जाता है दोस्तों? तो हृदय से संबंधित जो रोग होते हैं उनकी जांच के लिए दोस्तों ईसीजी का इस्तेमाल किया जाता है। बाल नाखून बने होते हैं, बाल नाखून और जो खुर होते हैं दोस्तों, ये खुर भी प्रोटीन से बने होते हैं। तो याद रखना है बाल नाखून और खुर किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। काफी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। पारे का संकेत है, पारे का संकेत क्या होता है? पारे का रासायनिक नाम क्या होता है? तो एच जी इसका लेटिन नाम हाइड्रोगेरस होता है। लेटिन नाम क्या होता है? हाइड्रोगेरम होता है। याद रखना है, लेटिन नाम हाइड्रोगेरम होता है और संकेत जो है वो एच जी होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो दोस्तों ओजोन का प्रतीक पूछा है, ओजोन का एसआई मात्रक पूछा है, तो इसका एसआई मात्रक जो होता है वो ओ थ्री होता है, ठीक है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 29 है दोस्तों, तारों का टिमटिमाना क्या कहलाता है? तो तारों का जो टिमटिमाना है वो प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है दोस्तों, याद रखना है। फोन का आविष्कार किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। फोन का इसका आविष्कार जो है वो ग्राहम बेल ने किया था। अगर रेडियो का पूछ लेते हैं तो बताना है मार्कोनी ने किया था। रेडियो का किसने किया था? मार्कोनी ने किया था। याद रखना ये भी, रेडियो का पूछा जाता है तो मार्कोनी कर देना, टेलीफोन का पूछा जाता है तो ग्राहम बेल कर देना। दोनों में से कौन सा कौन सा पक्का छपेगा याद कर लेना दोस्तों, नहीं तो पछताओगे।
दिशा बताने वाले यंत्र का नाम क्या है? तो दिशा बताने वाले यंत्र का नाम कंपास है, जिसका डिफेंस के अंदर बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है। डिग्री डिस्टेंस पे चलने के लिए आपको कंपास की ज़रूरत होती है, इसलिए दिशा बताने वाला जो यंत्र है वो कंपास है। और ज्योग्राफी के जो स्टूडेंट हैं वो लगभग इस बात को जानते हैं। भारत के स्टैचू ऑफ यूनिटी का नाम सबसे ऊंची प्रतिमाओं में से सबसे पहले आता है। यह प्रतिमा सरदार वल्लभ भाई पटेल की है। यह कहाँ पर है? तो दोस्तों गुजरात में है और सरदार सरोवर बांध के नज़दीक नर्मदा नदी के किनारे पर स्थित है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं बार-बार बता रहा हूं आपको, सारे के सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए पूरी वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो को मिस न करें, कम से कम दो तीन बार वीडियो सुने ताकि आपके हर क्वेश्चन जो है वो अच्छे से याद हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर का, कंप्यूटर में विंडो का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? तो कंप्यूटर में लेटेस्ट वर्जन है वो दोस्तों विंडोज़ ग्यारह है। और विंडोज़ ग्यारह को माइक्रोसॉफ्ट ने जो है ऑपरेटिंग सिस्टम के लेटेस्ट वर्जन के रूप में विंडोज़ ग्यारह को पेश किया है और पेश करने वाला जो है वो माइक्रोसॉफ्ट है। माइक्रोसॉफ्ट ने अपने विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लेटेस्ट वर्जन विंडोज़ ग्यारह को पेश किया है। तो अच्छे से याद रखना है क्वेश्चन को। हाल ही में डुरंड कप में कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है दोस्तों? तो हाल ही में डुरंड कप में एक सौ बत्तीसवें संस्करण का कोलकाता में आयोजन किया गया है और अगस्त में ही किया गया है और ये तीन अगस्त से शुरू हुआ है। चार अलग-अलग स्थानों में हुआ है। कोलकाता में इससे शुरू होगा, उसके बाद में शिलोंग, कोकराझार और गुवाहाटी में ये गेम जो हैं वो खेले जाएंगे। तो पूरे के पूरे क्वेश्चन मैंने बहुत अच्छे से बताया है ये, इसलिए इस क्वेश्चन को भी आपको याद रखना होगा। लेटेस्ट करंट अफेयर का और स्पोर्ट्स का क्वेश्चन है, याद रखना दोस्तों। सही विकल्प आपको चुनना है। छह सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, पच्चीस, पाँच का अगला क्रम जो है वो क्या होगा? तो याद रखो छह सौ पच्चीस को इसने एक सौ पच्चीस से तोड़ दिया, ठीक है, यानी कि एक सौ पच्चीस से छह सौ पच्चीस को तोड़ा तो यानी कि पांच भागों में तोड़ा तो क्या आ गया एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को पच्चीस से तोड़ा तो क्या आ गया पच्चीस आ गया। पच्चीस को पांच से तोड़ा तो क्या आ गया पांच आ गया, तो पांच बटा में एक, पांच एक को पांच, तो यानी कि आंसर जो होगा वो एक होगा। राइट आंसर आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। ऐसा ही क्वेश्चन आता है तो एक करना है। पूरा क्वेश्चन आपको मैंने समझा दिया है, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनना है। तो दोस्तों चौबीस अड़तालीस छियानवे खाली स्थान होगा, तो यानी कि चौबीस इंटू दो क्या होगा अड़तालीस, अड़तालीस इंटू टू क्या हो गया? Ninety six. Ninety six into two क्या हो गया? एक सौ बानवे। तो राइट आंसर जो होगा वो आपका एक सौ बानवे हो जाएगा। क्यों? कि ये जो प्रश्न है वो तर्क शक्ति के प्रश्न है और तर्क शक्ति के अंदर पकड़ना है आपको कि क्वेश्चन कहाँ से चलना शुरू हुआ है। अगर आप आसानी से पकड़ जाओगे तो ऐसा ही आपको एक क्वेश्चन आएगा। और दोस्तों बहुत ईजी होते हैं तर्क शक्ति के क्वेश्चन। तर्क शक्ति के क्वेश्चन पांच आएंगे आपके और बहुत ही अच्छे से याद रखना है तर्क बुद्धिमत्ता। यदि सांकेतिक भाषा में सोने को चांदी, सोने को क्या कह रहा है? चांदी, चांदी को तांबा, तांबे को लोहा और लोहे को लकड़ी और लकड़ी को मिट्टी कहा जाए तो इस सांकेतिक भाषा में कुल्हाड़ी का निर्माण किससे होगा? तो दोस्तों कुल्हाड़ी किसकी बनी होती है? एक बार आप अपने दिमाग के अंदर ये देखो, कुल्हाड़ी किसकी बनी होती है? तो सभी को पता होगा कि कुल्हाड़ी लोहे की बनी होती है। याद रखना दोस्तों, बेटा डलता है, हम बेटे की चर्चा नहीं कर रहे, उसके अंदर बिंडा डलता है उसकी चर्चा नहीं कर रहे हम। कुल्हाड़ी का जो मुंह है और कुल्हाड़ी है पूरी की पूरी लोहे की बनी होती है। बेटा तो उसको चलाने के लिए सहयोग करता है। तो कुल्हाड़ी किसकी बनी होती है? तो लोहे की। तो याद रखना लोहे को यहाँ पे क्या कहा गया है, देखो लकड़ी को मिट्टी कहा जाए तो लकड़ी को मिट्टी कह रहा है, लेकिन लोहे को लकड़ी कहा जाए तो यहाँ पे देखो ना, लोहे को क्या कह रहा है? लकड़ी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? लकड़ी हो जाएगा। और ये क्वेश्चन एसएससी जीडी के अंदर भी आया हुआ है, रेलवे के अंदर भी आया हुआ है और आर्मी के जीडी और क्लर्क के अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसी के आधार पर अगर और भी कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आपको एक क्वेश्चन करने के बाद में आप तर्क शक्ति के जो क्वेश्चन है वो आसानी से कर सकते हैं। आप किसी पुस्तक के पीछे न पड़ें और जो क्वेश्चन बताए जा रहे हैं हर क्वेश्चन को आप अच्छे से दिमाग में बिठाएं ताकि एग्जाम को आप अच्छे से निकाल ले जाएं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो संख्या 18225 का वर्गमूल क्या होगा? तो दोस्तों अगर हम 135 को 135 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर जो आपका निकल के आएगा 18225 होगा। और वर्गमूल निकाल के भी देख सकते हो आप, 18225 है। अब आप संख्या गिनो। सबसे पहले वर्गमूल निकालने का एक्यूरेट जो तरीका है वो संख्या कितनी है? पांच है। लेकिन दो दो के जोड़े बनाने हैं और दो दो के जोड़े जो बनाने हैं आपको राइट साइड से बनाने हैं। तो एक जोड़ा ये हो गया, एक जोड़ा ये हो गया और एक जो है वो सिंगल रह गया। तो सबसे पहले एक एक एक, एक एक को एक, एक से एक को घटाया क्या आ गया, जीरो आ गया। और यहाँ पे एक एक को जोड़ा क्या हो गया, दो हो गया। संख्या उतार ली 82, ठीक है। अब 82 को करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करें, थोड़ा सा अंदाजा तो आपको लगाना पड़ेगा ना। तो हम देखते हैं तीन से ट्राई करके, तो 23 को थ्री से मल्टीप्लाई कर लो दोस्तों, लगभग समथिंग जाओ 69 आएगा, 69 आ गया। अब 69 का क्या करना है, इसमें से माइनस कर लो। तो इसमें से माइनस करेंगे तो 9 में से 12 गया, कितना आ जाएगा, 9 में से सॉरी 12 में से 9 गया तो 3 आ गया, और यहाँ पे एक बच गया तो 13 बच गया। अगली संख्या उतार लो, 1325 हो गया। 23 और 3 कितना हो गया, 26 हो गया, ठीक है। अब 26 में मान लो क्या है कि क्या करना है, 26 को गुणा करके देखो 1325 से, तो 5 से गुणा कर दो, दो सौ टू सिक्सटी फाइव को 5 से गुणा कर दो, 265 को इससे करेंगे तो हम 1325 आ जाएगा। तो संख्या क्या हो गया यहाँ पे, नीचे जीरो हो गया। संख्या क्या हो गया यहाँ पे, सभी जीरो हो गया। और ये कितना हो गया, दो सौ पैंसठ और पाँच दो सौ सत्तर हो गया। अगर उत्तर की जांच आपको करना है तो आपका यहाँ पे क्या आया, पहली बार एक आया, फिर क्या आया थ्री आया, और फिर क्या आया पाँच आया। तो आंसर क्या आ गया 135। और 135 को अगर दोगुना करके देखोगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, 270 हो जाएगा। तो यहाँ से हम कंफर्म भी हो जाएंगे। अगर जो यहाँ पे आंसर आएगा 135 वर्गमूल आएगा, उसका अगर दोगुना करेंगे तो यहाँ पे 270 आएगा। 265 प्लस पाँच दो सौ सत्तर और 270 का ये दोगुना होगा। और यहाँ पे क्या होगा, इसका सीधा सा है 135 को 135 से गुणा करोगे तो 18,225 वर्गमूल आ जाएगा। तो राइट आंसर ऐसे ही आपको निकालना है एग्जाम हॉल के अंदर। एक क्वेश्चन आपका वर्गमूल का आ सकता है, इसलिए अच्छे से वर्गमूल निकालना आप सीख लो। क्वेश्चन है दोस्तों under root two twenty five oblique two eighty nine. तो इसको अंडर रूट हटाएंगे तो 225 का होता है 15, यानी कि 15 को 15 से गुणा करते हैं तो 225 आता है, और बटा में 17।
और सत्रह को सत्रह से गुणा करते हैं तो टू हंड्रेड एट्टी नाइन आता है। तो वर्गमूल से इसको अगर हटा के लिखेंगे तो पंद्रह बटा सत्रह जो है आपका आंसर आ जाएगा। और दोस्तों एक चीज को पक्का याद रखना आप मेरी को, दो से लेकर के, दो से लेकर के और कम से कम पच्चीस तक आपको वर्गमूल याद होना चाहिए। जैसे टू इंटू टू बराबर चार, थ्री इंटू थ्री बराबर नाइन, फोर इंटू फोर बराबर सिक्सटीन, फाइव इंटू फाइव बराबर twenty five, six into six बराबर thirty six, seven into seven बराबर forty nine, eight into eight बराबर sixty four, nine into nine बराबर एट्टी वन। ये जो है वो चलता रहेगा क्रम। अगर बारह से बारह को करोगे तो एक सौ चौवालीस आ जाएगा। इसी प्रकार पच्चीस से अगर पच्चीस को करोगे तो छह सौ पच्चीस आ जाएगा। तो इसलिए दोस्तों मेरे भी क्या है कि ट्वेंटी फाइव तक कंटिन्यू याद हैं और इसको आसानी से आप याद कर सकते हो, तो आपका समय बर्बाद नहीं होगा। एग्जाम हॉल के अंदर आपके पास टाइम कम होगा, तो इसलिए अगर आप अच्छे से वर्गमूल याद करके जाओगे तो ट्वेंटी फाइव तक की हर संख्या को आप आसानी से गुणा कर सकते हो, मल्टीप्लाई कर सकते हो और एग्जाम के अंदर आपके ये जो चीज़ है वो बहुत मददगार साबित होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। दिए गए विकल्पों में से खाली स्थान भरो। Sixty four, thirty two, sixteen, eight, खाली स्थान। तो दोस्तों यहाँ से चलना है। चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ। अपने आप आंसर निकल के आ जाएगा चार। ठीक है, सीरीज को याद करना सीखो। तर्क बुद्धिमत्ता के जो क्वेश्चन हैं, तर्क शक्ति के जो क्वेश्चन हैं, वो बहुत ही आसानी से आपको याद हो जाएंगे, बस आप थोड़ा सा ध्यान रखना। पंद्रह का सॉरी पंद्रह सौ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा? तो दोस्तों पंद्रह सौ का पंद्रह प्रतिशत पूछ रहा है। अगर जहां पे आपको प्रतिशत दिखाई दे वहां पे बटा में सौ टेक देना है आपको, बटा में सौ गुणा में पंद्रह सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी और पंद्रह को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता ही है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो है आपका आंसर निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, यदि पाँच प्रतिशत वार्षिक के हिसाब से चार वर्ष में साधारण ब्याज दो सौ अस्सी रुपये हो जाता है तो मूलधन कितने रुपए होगा? तो मूलधन बराबर क्या होता है? सबसे ज्यादा ध्यान में रखने वाली बात है कि मूलधन बराबर होता है ब्याज। क्या होता है? ब्याज। गुणा में क्या होता है? सौ। बटा में क्या होता है? दर बटा गुणा समय। ठीक है, ये फार्मूला आपको याद रखना है। अगर आपको साधारण ब्याज दिया हुआ है, समय जो है वो चार वर्ष भी दिया हुआ है और दर जो है वो पाँच प्रतिशत है, वो भी आपको दिया हुआ है, तो करना क्या है, मूलधन बराबर ब्याज गुणा सौ बटा दर गुणा समय। तो मूलधन बराबर क्या करना है, मूलधन बराबर करना है आपको ब्याज, ब्याज की जगह क्या है, ब्याज दो सौ अस्सी है, दो सौ अस्सी रख लो, गुणा में सौ फार्मूले में है वो रख लो, बटा में दर क्या है पाँच प्रतिशत है ये रख लो, गुणा में समय क्या है चार वर्ष ये रख लो। अब करना क्या है, पाँच सौ के बीस कितने होते हैं, पाँच सौ के बीस होते हैं, तो बीस, बीस पांचू कितना होता है, बीस पांचू कितना होता है, सौ होता है, बीस पांचू कितना होता है, सौ होता है। तो बीस को पाँच से तोड़ेंगे तो बीस पांचू सौ, तो अब इसको गुणा कर लो, ठीक है, तो यानी कि दो सौ अस्सी गुणा में पाँच, अब बराबर कर लो, जीरो से जीरो, आठ पाँच चालीस की सुपर हाथ की चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह, तो आपका जो आंसर होगा वो चौदह सौ आ जाएगा। राइट आंसर जो होगा आपका मूलधन जो होगा वो चौदह सौ होगा दोस्तों, याद रखना। बहुत ही आसान क्वेश्चन था और ऐसे क्वेश्चन आपके या तो साधारण ब्याज पूछा जाएगा या साधारण ब्याज आपको दे दिया जाएगा, मूलधन पूछा जाएगा, आपको करना है। दो चार क्वेश्चन निकाल के देखोगे आसानी से आ जाएगा, कोई बड़ी चीज नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो दोस्तों, एक वृत्त की परिधि अट्ठासी सेंटीमीटर है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी। वृत्त की परिधि क्या बता रहा है, वृत्त की परिधि जो है वो अट्ठासी सेंटीमीटर है बताया जा रहा है यहाँ पे। तो वृत्त की परिधि आपको दी हुई है, वृत्त की परिधि क्या है आपको दी हुई है, तो वृत्त की परिधि लिखो अट्ठासी सेंटीमीटर, अट्ठासी मीटर है। क्या है, अट्ठासी मीटर जो है वो वृत्त की परिधि है। अभी आपको क्या करना है यहाँ पे, अट्ठासी मीटर जो वृत्त की परिधि दे दी गई तो two pi R, two pi R बराबर क्या होता है अट्ठासी, तो यानी कि दो गुणा में पाई का मान क्या होता है बाईस बटा सात, बाईस बटा सात गुणा आर बराबर एट्टी एट, आर बराबर एट्टी एट। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसको ऊपर ले जाएंगे, सात अब ऊपर की संख्या होगी क्योंकि संख्या चेंज हो जाएगी ना, आर बराबर करेंगे तो सात ऊपर चला जाएगा और दो और बाईस नीचे आ जाएगा। तो बाईस दूनी क्या होता है? चौवालीस होता है। बाईस दूनी क्या होता है? चौवालीस। तो चौवालीस से इसको काट देंगे, बाईस दूनी चौवालीस, तो चौवालीस से इसको काटेंगे तो क्या आ जाएगा? दो। तो सात दूनी चौदह, तो आर बराबर क्या आ जाएगा? चौदह जो है वो त्रिज्या है वृत्त की। सही आंसर क्या होगा? चौदह जो है वो वृत्त की त्रिज्या हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है, व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? व्यास जो है वो तक, व्यास दोस्तों जो है व्यास वो त्रिज्या का दोगुना होता है। जो त्रिज्या होती है उससे क्या होता है? व्यास दोगुना होता है। तो यानी कि ये व्यास दिया हुआ है तो त्रिज्या कितनी होगी? व्यास दिया हुआ है चौदह सेंटीमीटर, तो चौदह सेंटीमीटर व्यास है तो त्रिज्या इसकी आधी होगी, सात होगी। ठीक है, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या है? वृत्त का जो क्षेत्रफल है, वृत्त का क्षेत्रफल वो होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है वृत्त का क्षेत्रफल? Pi r square. पाई का मान जो होता है वो बाईस बटा सात होता है, गुणा आर दो बार लिखना है आप, आर को स्क्वायर है, त्रिज्या को दो बार लिखना है तो त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, गुणा सात। तो सात से हम सात को काट देंगे और बाईस को सात से गुणा करेंगे तो सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, तो उत्तर जो है वो एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर जो है वो वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा। राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोले का आयतन का सूत्र क्या है? तो गोले का आयतन का सूत्र जो है वो होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब. क्या होता है? चार बटा तीन पाई आर क्यूब होता है। दोस्तों याद रखना है, बहुत से एग्जामों के अंदर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो गोले का आयतन का जो सूत्र है वो है चार बटा तीन pi r cube. Next question है, एक त्रिभुज के कोण ए का मान 45 डिग्री और कोण बी का मान 60 डिग्री है तो कोण सी का मान ज्ञात करना है। कोण सी के मान बराबर कोण ए का मान प्लस कोण बी का मान। ठीक है, तो कोण सी का मान दिया हुआ नहीं है तो ए बी का दोनों का जोड़ लो, ए का 45 डिग्री बी का 60 डिग्री, सी बराबर कोण सी बराबर क्या होगा, यानी कि 45 और 60 को जोड़ेंगे 105। ठीक है, तो सी बराबर 180 माइनस 105 कितना आ जाएगा? 75 डिग्री जो है कोण आ जाएगा, क्योंकि तीनों कोणों का जो मान है वो त्रिभुज के 180 डिग्री होता है दोस्तों। तो दो कोणों का मान दिया हुआ है तो दोनों का जोड़ना है और उसमें से घटा देना है, तीसरे का जो मान है वो अपने आप निकल आएगा। और ऐसा क्वेश्चन बहुत सा एग्जाम में आता रहता है, क्योंकि मैंने बताया 40% क्वेश्चन है वो इजी और 60 क्वेश्चन जो है वो परसेंट जो है वो हार्ड क्वेश्चन आते हैं। तो आपको तैयारी इस हिसाब से करनी है कि सारे के सारे फार्मूले जो हैं वो आपको याद रखना है मैथ के अंदर। कुछ क्वेश्चन इजी आएंगे और कुछ क्वेश्चन हार्ड आएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है दोस्तों, एक वर्ग की एक भुजा 6 सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। एक वर्ग की एक भुजा 6 सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? तो दोस्तों वर्ग का जो क्षेत्रफल है, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुणा भुजा। क्या होता है? भुजा गुणा भुजा, ठीक है। तो भुजा गुणा भुजा या भुजा स्क्वायर भी बोल सकते हैं आप, भुजा स्क्वायर। तो यानी कि 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो 6 गुणा 6 बराबर 36 सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखना। यदि एक त्रिभुज का आधार 5 सेंटीमीटर और ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? तो सबसे पहले आपको याद होना चाहिए, क्षेत्रफल पूछा है त्रिभुज का, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो होता है 1/2 आधार गुणा ऊंचाई। क्या होता है? 1/2 आधार गुणा ऊंचाई होता है, यहां भी गुणा का निशान होता है, यानी कहने का मतलब ये है 1/2 आधार गुणा ऊंचाई होता है। तो 1/2 को तो ऐसे का ऐसे रख दो और बाकी 5 और गुणा में 8 रख दो, ठीक है। 4 दूनी 8, 4 आ गया पाँच सौ के 20, तो 20 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। आंसर जो हो गया 20 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको फार्मूला दोस्तों याद है तो आसानी से आप क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो 49, एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स प्लस फिफ्टी सिक्स का गुणनखंड ज्ञात करो। आपको गुणनखंड ज्ञात करना है और ये क्वेश्चन है थोड़ा सा हार्ड है, इसको अच्छे से समझा देता हूं मैं। अगर कोई भी गुणनखंड इस प्रकार का आएगा तो आप आसानी से हल कर सकते हो। इस क्वेश्चन में क्या होता है दोस्तों, बाहर वाली जो संख्या है याद रखना है, ये होना चाहिए गुना में, यानी कि जब हम गुणा करते हैं तो दोनों बाहर वाली संख्या मैच होनी चाहिए, और जब हम जोड़ते हैं तो दोनों संख्या है जो पंद्रह एक्स है बनना चाहिए। यानी कि संख्या को इस हिसाब से तोड़ना है, अगर उसको जोड़ते हैं तो वो पंद्रह एक्स बन जाए, और अगर गुणा करते हैं तो वो छप्पन एक्स स्क्वायर बन जाए। क्या गुणा करते हैं तो बनना चाहिए छप्पन एक्स स्क्वायर, और जोड़ते हैं तो क्या बनना चाहिए, पंद्रह एक्स बनना चाहिए। ठीक है, जोड़ते हैं तो पंद्रह एक्स बनना चाहिए और गुणा करते हैं तो छप्पन एक्स स्क्वायर बन जाना चाहिए। तो निकालते हैं दोस्तों, अब क्या करते हैं, इसको निकालते हैं हम। तो सबसे पहले तोड़ो, एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस आठ एक्स प्लस फिफ्टी सिक्स। अब देखो ध्यान से क्वेश्चन को, सात को और आठ को अगर हम जोड़ते हैं तो सात और आठ कितने हो जाते हैं, पंद्रह हो जाते हैं। और जब जुड़ता है तो एक्स और एक्स एक्स होता है, ठीक है, तो पंद्रह एक्स हो गया। सात एक्स और आठ एक्स को जोड़ेंगे तो पंद्रह एक्स हो गया। और अगर सात एक्स और आठ एक्स को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन सही बैठ गया। अब हमें इसे क्या करना है, सोल्व करना है। तो अब क्या करते हैं, सोल्व करने के लिए इसके दो पार्ट बनाते हैं दोस्तों, और इसके अंदर उभयनिष्ठ देखते हैं। उभयनिष्ठ कौन सा है, उभयनिष्ठ देखते हैं। एक्स, एक्स को यानी कि लघु, एक्स क्या करते हैं हम यहाँ पे, उभयनिष्ठ है, यानी कि दोनों में है, एक्स इसमें भी है और एक्स इसमें भी है। तो एक्स को क्या कर लेते हैं हम, ले लेते हैं। तो यहाँ पे एक्स लिया तो क्या बच गया, यहाँ पे एक एक्स और बच गया, और यहाँ पे क्या बच गया, सात बच गया। तो एक्स प्लस सात, प्लस का निशान है, प्लस का लगा दो। यहाँ पे दोनों में उभयनिष्ठ क्या है, आठ है, तो आठ ले लो। तो आठ लिया तो हम यहाँ क्या बच गया, एक्स बच गया, प्लस आठ को इसमें भाग दिया तो कितना हो गया, आठ सातों छप्पन, क्या बच गया, सात बच गया। तो एक पार्ट क्या आ गया हमारा, एक्स प्लस सात, और दूसरा पार्ट क्या आ गया हमारा, एक्स प्लस आठ। तो ये क्या आ गए, गुणनखंड आ गए। ये जो आंसर है एक्स प्लस सात और एक्स प्लस आठ ऊपर दिया होगा ऐसा क्वेश्चन, नीचे चार ऑप्शन में आपको कोई एक ऑप्शन इनमें से मिलता हुआ नजर आ जाएगा, वो आपको आंसर कर देना है, क्वेश्चन आपका निकल जाएगा। बहुत ध्यान से देखने वाला क्वेश्चन था, ऐसे ही क्वेश्चन आप सोल्व करें दो चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह ए स्क्वायर माइनस नौ की बी स्क्वायर को हल करना है दोस्तों आपको। तो इसमें भी आपको सबसे पहले देखना है कि उभयनिष्ठ क्या है। तो उभयनिष्ठ निकालो, चार और ए, चार ए को भाग देंगे तो क्या बच जाएगा, चार ए ही बच जाएगा, माइनस तीन, फिर क्या बच जाएगा यहाँ पे, जो बच जाएगा वो यहाँ पे बच जाएगा तीन बी बच जाएगा। क्या बच जाएगा? तीन बी। तो चार ए प्लस तीन बी, चार ए प्लस तीन बी ये वाला, और दूसरा हो गया चार ए माइनस तीन बी ये वाला, तीन बी भी लेना है यहाँ पे क्योंकि स्क्वायर भी है ना, तो चार ए माइनस तीन बी आंसर हो जाएगा। अगर ऐसा पूछा जाता है कि चार ए कोष्टक और ये बंद, चार ए प्लस तीन बी चार ए माइनस तीन बी बराबर होगा, तो आंसर ये करना है आपको। क्यों? किसको आप निकाल के दे सकते हो, चार ए प्लस तीन बी, ठीक है, चार ए प्लस तीन बी, दूसरा है आपका चार ए माइनस तीन बी, दोनों को मल्टीप्लाई कर लो दोस्तों। अब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सबसे पहले क्या करना है, इस संख्या को इस संख्या से मल्टीप्लाई करो। तो चार ए को चार ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चौके क्या आ जाएंगे, सोलह, और ए से ए को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, प्लस का निशान है, प्लस का निशान लगा दो क्योंकि दोनों प्लस के हैं, प्लस। अब आगे वाली संख्या को इससे करेंगे तो चार तिया क्या आ जाएगा, बारह, और बारह क्या आ जाएगा, ए और बी दोनों आ जाएगा। फिर क्या करना है, यह संख्या पूरी हो गई, इसको कर लिया, इसको छोड़ दो। अब इस संख्या को गुणा करना है, तो इस संख्या को इससे करेंगे तो चार तिया बारह, लेकिन ये माइनस ये प्लस, तो क्या आएगी, माइनस की आएगी बारह ए बी, बारह ए बी माइनस की आ गई। अब इसको करेंगे हम किसको, तीन को तीन से करेंगे तो तीन तिया नौ, लेकिन चिन्ह क्या आएगा, माइनस का आएगा, तो माइनस का क्या आ जाएगा, नौ बी का स्क्वायर आ जाएगा। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई कर दिया है, तो बारह बी जो है, बारह ए बी वो प्लस का आया है और बारह माइनस का आया है, बारह ए बी, दोनों को आपस में काट देंगे तो क्या बच जाएगा, सोलह ए स्क्वायर माइनस नौ बी स्क्वायर बच जाएगा। ऐसे ही जो ये है, ये उत्तर आपको निकालना था, लेकिन यहाँ पे जो निकालना था वो आपको उभयनिष्ठ लेकर निकालना था, ठीक है, और यहाँ पे जो निकालना है आपको वो मल्टीप्लाई करके निकालना है। तो अगर आप दोस्तों अच्छे से फार्मूला याद रखोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, सारे के सारे क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हो। दोस्तों आपके जो ये पचास क्वेश्चन थे, पूरा का पूरा जो मॉडल पेपर था वो मैंने बहुत ही अच्छे से समझा दिया है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी दोस्तों, पूरी वीडियो को बार-बार देखते रहो, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो ताकि उचित व्यक्ति तक उचित जानकारी पहुंच पाए। तब तक के लिए आते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। सभी भाइयों को राम राम, जय हिंद।